रवी किशन ने बीते सुमवार को संसद में बॉलिवुड में फैले ड्रक्स के मुद्दे को उठाया था जो की फिलहाल बॉलिवुड में चर्चा का विश्य बना हुआ है उनके बयान को लेकर अब अनुराक कशप ने बड़ी बात कहती है फिल्म मुक्काबास के दौरान का किस्सा सुनाते वे अनुराक कहते हैं कि रवी किशन ने मेरी फिल्म मुक्काबास में काम किया था रवी किशन अपने दिन की शुरुआत जैशिफ शंकर, जैबंभोले, जैशिफ शंबुक्त से करते हैं वो खुद वीड लेते थे और ये बात सब जानते हैं ऐसा कोई भी शक्स नहीं है जिसे ये पता नहीं कि रवी किशन स्मोक नहीं करते उन्होंने भले ही अब छोड़ दिया हो क्योंकि वो नेता बन गए है शायद अब वो ये सब ना करते हो तो आप देख सकते हैं कि बॉलिवुट में ड्रग्स कनेक्शन की जास की मांग कर रहे रवी किशन को लेकर अनुराग ने दावा किया है कि वो वीड का सेवन करते थे अब रवी किशन ने अनुराग कश्चप के आरोप पर सफाई देते वे कहा है कि वो कुछ भी बोल रहे हैं उनकी तब्य ठीक नहीं है उन्हें अपनी तब्य ठीक कर लेनी चाहिए वो आरोप प्रत्यारोप में ना पड़े ये सब लेफ्ट माइन की विचारधारा की उपज है तो अनुराग कश्चप के मताबिक ऐसे लोगों को वो गेट वेल सून कहना चाहेंगे क्योंकि ये लोग मुद्दे को भटका रहे हैं जिन लोगों का ये प्रती निदित्व कर रहे हैं दरासल वो इंडस्ट्री को खोकला करने वाले लोग है इन्हें उनका साथ ना देते वे देश को साफ सुत्रे मुल्क की तरफ ले जाना चाहिए तो आप देख सकते हैं कि रवे किशन द्वारा संसद में उठाए गए ड्रक्स के मुद्दे ने किस कदर तूल पकड़ा हुआ है पहले जया बच्चन ने बॉलिवुड का बखान करते वे अपनी थाली वाले बयान से उन पर कटाक्ष किया था और उसके बाद शुरू हुआ आरोब प्रत्यारोब का ये दौर लेकिन फिलहाल तो देखना होगा कि दो धडो में बटी इंडस्ट्री इस पूरे ड्रक्स मामले को कहां तक ले कर जाती है